तो आज हमारा ट्रिप का दूसरा दिन मतलब माउंटेंज में तुम फॉग देख लो कितना है तो अभी सब्दोग तयार हो रहे हैं कुछ लोग तयार हो चुके हैं तो हम शायर लेक साइड जाएंगे अब देखेंगे देखते हैं कहां जाना है तो मैं भी अल्मोस्ट रेडी हो चुका हूँ तो बाकी मैं तयार हो जाता हूं उसके बाद मिलते हैं कुकी मैं जार हो जाता हूं तो पाला हुँ क्द्राह एजड़ हुँ टाना हुँ आखेंगे अबाद रहो चाईंगे भी सेर कुकी तासर की श्ड़ेघब्स इस अज़े प्राएंगे गु 거지 प्राएंवेंद ते तेखस्के कुआओेंमस तो गाइज रेडी हो चुका हूं है और अभी मैं जा रहा हूं रेस्टराण में देखते हैं लेक का क्या सीनिया लेक जाना है नहीं जाना है पहले रेस्टराण चलते हैं बागी सब लोग वहीं पे हैं यह रिजॉट चारो तरफ से ग्रीनिश माउंटेन से कवर्ड एक दम मतलब पूरा एरिया इनका ही है और आसपास और कोई रिजॉट नहीं है देट इस दे बेस्ट थिंग वो जो आप आगे देख रहे हो जगा इस तरफ यहां आगे एक लेक है अभी एक्चली सूका पड़ा हुआ है वो मौसम एक्चली बारिश अभी एक दिनों में तीन दिनों में आई नहीं है तो लेक थोड़ा सूका पड़ा हुआ है बाकी ओवराल थे प्रॉपर्टी इस रियली वेरी गुड और काफी बड़ी प्रॉपर्टी है मतलब आप अगर फ्रेंट्स के साथ आते हो अपनी फैमिली के साथ आते हो तो पेंच के अलावा इस इस दे बेस्ट ऑप्शन इस लाइन से इनके रिजाओट रूम्स है वह देखो वह देखो वह देखो बेट वेट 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 यह देखो अधिको जल पर है को लाइन बाइन रूम्स है आसपास चारों तरफ माउंटेंज एंग रिणरिया है ये चेक करो भाई साव ये चेक करो यार कम से कम 6-7 साल बात देख रहा हूं इतनी ज्यादा गिडिःनरी और इतनी दूर तक लग chroni जहां तक मेरी आखे जा रही हैं मेरी नजर जा रही हैं सोरी आखे कैसे जा सकती है जहां तक मीरी नजर जा रिए है शेकों सिर्फ और सिर्फ paseo हर्याली ही हर्याली है इतनी शांति मलब बर्ड की चर्पिंग की आवास भी आ रिया यार डेंश एक करो देंशक करो यार और वाह कशम इतनी प्यारी जगह यार इतनी शांती अगर कभी कहीं घुमने जाने का प्लैन बनता है तो यह प्लेस को भी माइंड में रखना जरूर मैं सारी डिटेल्स शेयर करूँगा इस व्लॉग में एंड में ठीक है बने रहो अब हम जा रहे है नास्ता करने इट्स ब्रिक्फास्ट ताइम तो देखते हैं क्या बना है नास्ते में और नास्ता करने के बाद हमें चेक आउट करना है अराउंड 11 11 30 तो चलो पहले देखते हैं नास्ता हुस्ता करते हैं यह देखो हीरो हमारा भाई कैसी रही कैसा लगा व वी जस्टेक्ट आउट ब्रेक्फास्ट भी हो गया मारा हमने अपना सामान भी पैक्क तरली और आम आ गया रूम से भार और अभी थोड़ी देर में हम निकलेंगे वापस नाकपुर की तरफ और अच्छा लगा है तुमको सही बात बता रहा हूं मतलब बहुत सही जगा है अच्छी तो हम पहुंच गए थे आराम से घर घर आने के बाद मैं सो गया लेटरली क्योंकि लास्ट नाइट हम सोई जो यह नहीं थे तो नहीं बहुत जरूरी है इसलिए मैं आया सीजा सो गया वापसि में भी मैंने कुछ कार में बैटने का शूट नहीं किया तो ऐसा है कि अब दो सोके उठाओं तो फरस्ट फॉल अभी मैं आज यसे मैंने बोला था कि मैं व्लॉक की स्टार्टिक में मैंन जारा के आगे है यह अराउंड नागपुर और अगर आपको पेंज या ताड़ोपा के अलावा और कोई ओप्शन चाहिए रिजॉर्ट के लिए तो दिस इस वन अफ तबेस्ट अपार्ट फॉम देम क्योंकि यह काफी यूनीक है यह एरिया में और कोई रिजॉर्ट नही है तो वह बेस्ट सेलिंग पॉइंट है रिजॉर्ट का और स्वीट रूम से सबसे पहले विद बालकनी व्यू उसके अलावा इनके पास डॉमेट्री जिनमें फैमिली से सकती है लाइक टू टेन बैट्स होते हैं डॉमेट्री में तो एक साथ सारी फैमिली भी रहके एंज पूल है तो काफी सारी चीजें हैं और सबसे बड़ी बात व्यू आसपास का व्यू आसपास की सराउंडिंग लाइक बहुत बढ़िया चीज है तो यह तो हो गई प्रॉपर्टी की बात अगर आपने इससे पहले नहीं सुनाए का भी तो तो ऐसा है कि इस सारे डिटेल्स मैंने दे दी हैं स्टेल आप तदेशी स्टीट जो मेरा इंस्टाग्राम का व्लॉग अकाउंट आप उसको फॉलो कर सकते हो अगर आप नहीं करते हो तो आपको उस पे और भी रिल्स वगएरा मैंने डाली हुए है तो आपको डिटेल्स मिल जाएंगी ठीक है और थैंकि सो स्ट्राइब कोरकं सा 20 अदग को यहां हैं और बढ़े हैं लाएय करतो श्यरा करतो कमेंट करतो कमेंट करतों आप दोने नंव्ल्स की आपको अबता ड्यूंही ना इससे पहले हैं मेरा 6 जो मेर खुद्स नूंहीं हुट मेरे चैनल चैनल पर आपने मिस कर दीया है तो जाओ आप देखो छे व्लॉक्स इसके लावर पांच व्लॉक्स ओर रहे हैं तो आपको मज़ा आएगा I hope और ऐसे प्यार बनाए रखो नेक्स्ट व्लॉक्स आएगा एक या दो दिन के अंदर अंदर क्योंकि हम फुल ट्राइ कर रहे हैं कि हम रेगलर्ली डालें खिक है तो बस मिल क्पुल बस।